Welcome back guys, let us discuss fifth question of exercise 9.3। यहाँ पे मैं फर्स्ट पार्ट डिस्कस करूंगा, जो रिमेनिंग टू पार्ट्स हैं वो सिमिलर पार्ट्स हैं, तो आप उसको खुद से सॉल्व कर लीजिएगा। Which term of the following sequence is 128। ये जो sequence है ये एक जीपी को रिप्रेजेंट करता है। ये क्या क्यों रिप्रेजेंट करता है मैं थोड़ी देर में डिस्कस करूंगा। तो मैं यहाँ पे यूज़ करूंगा nth term of a GP का फॉर्मूला। तो पहले हम लिख लेते हैं, टर्म की बात है तो अगर जीपी की फर्स्ट टर्म ए है, कॉमन रेशियो आर है, तो उसके nth term को लिखते हैं a multiplied by r is to power n minus one. कोई भी जीपी का क्वेश्चन है जिसमें टर्म हमको निकालनी है या कौन सी टर्म को रिप्रेजेंट करता है ये हमको पता करना है, तो हमेशा जनरल टर्म का फॉर्मूला हम यूज करते हैं। ठीक है, अब हम आइडेंटिफाई करते हैं कि जीपी क्यों है। तो ये sequence हमको यहाँ पे गिवन है, इस तरह से टर्म्स गिवन है। तो इसकी फर्स्ट टर्म क्या है, a equal to two, that is the first term of the GP. और ये जीपी क्यों है, क्योंकि अगर हम second term divide by first term करेंगे तो हमको ये एक्सप्रेशन मिलेगा, और third term divide by second term करेंगे तो ये एक्सप्रेशन मिलेगा। इसको अगर हम इवेल्युएट करेंगे तो वैल्यू आएगी रूट टू, इसको भी अगर आप इवेल्युएट करोगे तो वैल्यू आएगी रूट टू। इसको कैसे कर सकते हैं, टू टू से कैंसिल आउट कर जाएंगे तो यहाँ पे आएगा टू बाई रूट टू, फिर आप रैशनलाइज कर लेंगे तो आपको यहाँ पे भी मिलेगा रूट टू। तो क्योंकि सेम ही रेशियो आ रहा है कॉन्जिक्यूटिव टर्म्स का, तो इसलिए हम बोलते हैं दिस इज ए जीपी। तो ये जो जीपी है इसका कॉमन रेशियो क्या है, that is equal to root two. तो हमको अब फर्स्ट टर्म भी पता है और कॉमन रेशियो भी हमको पता है। क्वेश्चन में पूछा है which term is 128। तो which term का जो पार्ट है उसका मतलब है हमको एन की वैल्यू निकालनी है, क्योंकि देखिए अगर यहाँ पे सपोज ए टेन लिखा होता है इसका मतलब वो टेंथ टर्म की बात कर रहा है। तो ये जो एन नंबर है ये रिप्रेजेंट करता है कि हम कौन सी टर्म की बात कर रहे हैं या कौन सी टर्म हमें निकालनी है। तो हमको निकालना है which term, it means we have to find the value of n. So this is our question. तो ए एन हमको गिवन है 128 और हमको निकालनी है एन की वैल्यू। ए एन का फॉर्मूला क्या है, a multiplied by r is to power n minus one. तो ये फॉर्मूला हम अप्लाई करेंगे, that is equal to 128। A की वैल्यू हमको गिवन है 2, आर हमको गिवन है रूट टू। ये दोनों वैल्यूज मैं यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर दूंगा। इस इक्वेशन में एक ही वेरिएबल रहेगा एन, और उस वेरिएबल के लिए फिर हम सॉल्व कर लेंगे। तो कैलकुलेशन देखिएगा आप मैं किस तरह से करता हूँ। तो यहाँ पे वैल्यू पुट करेंगे तो ये एक्सप्रेशन आएगा। तो इस तरह के जब भी क्वेश्चंस होते हैं उसमें क्या होता है, जब हमको एन की वैल्यू निकालनी होती है तो ए और आर में जो होता है सेम ही terms prime numbers generally given होते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए 2 है और यहाँ पे रूट टू है, इसमें एक और क्वेश्चन है, इसमें 3 और रूट थ्री है। तो सेम टाइप के एक्सप्रेशंस यहाँ पे आते हैं। उससे क्या होता है, हम इन दोनों टर्म्स, टर्म्स को क्लब कर लेते हैं। कैसे देखिए, इस टर्म को हम इस तरह से लिख सकते हैं two raise to power n minus one by two और यह आएगा two two raise to power one. और इसको भी हम सेम जो प्राइम फैक्टर जो यहाँ पे लेफ्ट साइड में उसी की पावर्स में इसको लिख लेंगे। इसके आप फैक्टर्स निकालिएगा तो आएगा टू टू मल्टीप्लाइड होगा कितनी बार, सेवन टाइम्स मल्टीप्लाइड होगा। अब ये सेम बेस है तो हम क्या कर लेंगे, इन दोनों की पावर्स को फिर ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पे पावर वन है, यहाँ पे n minus one by two है, तो हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं। अब लेफ्ट साइड में जो एक्सपोनेंशियल की पावर है, राइट साइड में एक्सपोनेंशियल की पावर है, उसको हम इक्वेट कर सकते हैं क्योंकि दोनों के बेस क्या है, सेम है। तो हम इस दोनों टर्म्स को इक्वेट कर सकते हैं। इससे हम इक्वेशन बनाएंगे, ये इक्वेशन बनेगी, वन को राइट साइड में ले जाएंगे तो ये आएगा सिक्स। यहाँ से हम इक्वेशन लिख सकते हैं n minus one by two is six. फिर हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे तो आएगा n minus one equal to twelve और एन की वैल्यू आ जाएगी थर्टीन। तो ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर है। That is the term which is 128 is the thirteenth term of the GP. Thank you so much for watching this video. Do like it and share it with your friends. ये वीडियो आप अपनी फेसबुक वाल पे भी शेयर कर सकते हैं ताकि आपके फ्रेंड्स भी ये कॉन्सेप्ट सीख सकें। You can also subscribe to our channel to get updates on the new videos and have a nice day.